हेलो फ्रेंड्स, साइकोलॉजी की पाठशाला में आज हम पढ़ने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंटेलिजेंस की थ्योरी को। और वो इंटेलिजेंस की थ्योरी इंपॉर्टेंट किस लिए है? क्योंकि जितनी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम जो टीचिंग से रिलेटेड होती है उसमें ये थ्योरी से क्वेश्चंस जरूर पूछे जाते हैं। तो आज की थ्योरी है स्टर्नबर्ग की, स्टर्नबर्ग की थ्योरी है और स्टर्नबर्ग का पूरा नाम है रॉबर्ट जे स्टर्नबर्ग। तो आज Sternberg's Triarchic, Triarchic theory, आप इसे कह सकते हैं कि स्टर्नबर्ग का त्रितंत्र सिद्धांत। और ये त्रितंत्र सिद्धांत बुद्धि को लेकर है। जब स्टर्नबर्ग की बात आती है तो स्टर्नबर्ग को कॉग्निटिव साइकोलॉजिस्ट माना जाता है और स्टर्नबर्ग ने बुद्धि को जो परिभाषित किया था वो आलोचनात्मक क्षमता के रूप में किया था। इन्होंने अपने सिद्धांत में तीन तरह की बुद्धि की बात की है और ये तीन तरह की जो बुद्धि है उसमें सबसे पहला आता है कॉन्टेक्सचुअल, कॉन्टेक्स्ट, कॉन्टेक्सचुअल इंटेलिजेंस, दूसरा आता है एक्सपीरियंशियल, एक्सपीरियंशियल इंटेलिजेंस और तीसरा आता है जिसको आप कहते हैं कॉम्पोनेंशियल इंटेलिजेंस। जब हम कॉन्टेक्चुअल इंटेलिजेंस की बात करते हैं तो कॉन्टेक्चुअल इंटेलिजेंस का एक नाम और है, इसको हम कहते हैं प्रैक्टिकल इंटेलिजेंस। प्रैक्टिकल इंटेलिजेंस। जब एक्सपीरियंशियल इंटेलिजेंस, यहां पर ये एक्सपीरियंशियल है, एक्सपेरिमेंट नहीं है, तो आप ध्यान रखिएगा एक्सपीरियंशियल मतलब अनुभवजन्य है वो। एक्सपीरियंशियल इंटेलिजेंस को कहते हैं क्रिएटिव इंटेलिजेंस। और तीसरा जो कंपोनेंशियल इंटेलिजेंस है उसको कहते हैं एनालिटिकल, एनालिटिकल इंटेलिजेंस। तो अब आपको समझ में आ रहा होगा कि तीन तरीके की इंटेलिजेंस की बात है, प्रैक्टिकल इंटेलिजेंस, क्रिएटिव इंटेलिजेंस और तीसरा है एनालिटिकल इंटेलिजेंस। आप इसको कहें कॉन्टेक्चुअल इंटेलिजेंस, आप संदर्भ संदर्भात्मक बुद्धि, एक्सपीरियंशियल इंटेलिजेंस अनुभवजन्य बुद्धि, कंपोनेंशियल इंटेलिजेंस घटकीय बुद्धि। तो ये तीन इंटेलिजेंस है। अब तीन इंटेलिजेंस में एक एक करके हम डिस्कस करते हैं कि सबसे पहले कॉन्टेक्चुअल इंटेलिजेंस। कॉन्टेक्चुअल इंटेलिजेंस का मतलब यह है कि व्यक्ति परिस्थिति के साथ किस तरह से व्यवहार कर रहा है, या जो भी विशिष्ट परिस्थिति आई उस विशिष्ट परिस्थिति के साथ समायोजन करने में, या उस विशिष्ट परिस्थिति में जो भी प्रॉब्लम्स आई उस प्रॉब्लम के सॉल्यूशन के लिए जिस क्षमता का उपयोग किया जाता है उसे हम कहते हैं कॉन्टेक्चुअल इंटेलिजेंस। आप एक चीज समझते हैं, कॉमन सेंस। जब भी कॉमन सेंस की बात आती है तो कॉमन सेंस को यूज किया जाता है कॉन्टेक्चुअल इंटेलिजेंस में। क्यों किया जाता है? क्योंकि जब भी कोई परिस्थिति आती है तो वो क्या है, वहां पर पहले से आपको पता नहीं होता है कि क्या परिस्थिति आने वाली है। पहले से आपको उस परिस्थिति में आने वाली प्रॉब्लम्स के बारे में भी नहीं पता है, बल्कि आपको जैसे ही आप कहीं जा रहे थे और सामने से एक प्रॉब्लम आई, अब जब प्रॉब्लम आई तो उसको उसी समय आपको सॉल्व करना है, क्योंकि क्योंकि अगर आपने उस प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं किया तो आप आगे की तरफ नहीं बढ़ सकते, या कहीं ना कहीं आप उस प्रॉब्लम में जाकर फंस जाएंगे। तो यहां पर क्या हुआ, कॉन्टेक्चुअल इंटेलिजेंस की जो संदर्भ उपस्थित है, जो परिस्थिति हमारे सामने है, उस परिस्थिति में जो भी प्रॉब्लम्स आ रही हैं उसके साथ हम कदम से कदम मिलाकर चलें, उसको सॉल्व करने की कोशिश करें, हम उस एनवायरनमेंट को अब इस तरह से मोल्ड करने की कोशिश करें कि हम अपनी जो क्षमता है उसका अच्छे से अच्छा उपयोग कर सकें। इसे कहते हैं कॉन्टेक्चुअल प्रॉब्लम। अब यहां पर क्या है, प्रैक्टिकल, कि अब प्रैक्टिकल मतलब आपकी जो क्षमता है उसको आपको इंप्लीमेंट करना है, आपकी जो क्षमता है उसको आपको यूज करना है, आपकी जो क्षमता है उसको आपको प्रैक्टिस में लेकर आना है। आप एक एग्जाम्पल से समझें। अभी बहुत ज्यादा ठंड, अभी पूरे भारत में बहुत ज्यादा ठंड है। मुझे देख के ऐसा लग रहा होगा कि साहब ठंड नहीं है। देखिए मैं अहमदाबाद में हूं इसलिए ठंड बहुत कम है, लेकिन आप उत्तर भारत में चले जाएं बहुत ठंड है। और सबको ये पता है कि उत्तर भारत में धूप नहीं निकलती है और बारिश भी ठंड में हो जाती है। और अब आपके साथ वो प्रॉब्लम है कि आप ऐसी जगह पर है जहां पर बहुत ज्यादा बारिश हो रही है और बहुत ज्यादा ठंड है, धूप नहीं निकल रही है, आपको कपड़े सुखाने हैं। कपड़े धो तो लिए साहब, कल फिर पहनना है, कल सुबह ऑफिस जाना है, पहनना है, तो क्या करेंगे? अब उस समय क्या होगा, उस समय उस परिस्थिति के हिसाब से आपने उस कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से, उस संदर्भ के हिसाब से आपने कुछ एक युक्ति सोच सोची।
आपने कुछ ना कुछ एक ऐसी तरकीब सोची कि साहब ये कपड़े सुखाऊं कैसे, तो लोगों ने क्या किया, लोगों ने किया ये कि किसी बर्तन के अंदर कुछ अंगारे भरे और अंगारे भरने के बाद उस बर्तन को, प्रेस को नहीं, उस बर्तन को उस कपड़े के ऊपर लगाया और कपड़ों को सिखाया। एक तरीका यह भी हो सकता है। दूसरा कि उस कपड़े को ले गए साहब गैस के पास थोड़ा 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 करके सुखा दिया। ये क्या है, उस कॉन्टेक्चुअल इंटेलिजेंस, उस संदर्भ में आपके पास कुछ नहीं है, लेकिन आपको क्या है, जो भी आपके पास क्षमता है उसको आपको यूज में लाना है। That is contextual intelligence या प्रैक्टिकल इंटेलिजेंस। दूसरी बात करते हैं क्रिएटिव इंटेलिजेंस की, जिसको आप एक्सपीरियंशियल इंटेलिजेंस भी कहते हैं। यहां पर देखिए, क्रिएटिव इंटेलिजेंस का मतलब यह है कि जब भी आप, आप और एनवायरनमेंट दोनों के बीच इंटरेक्शन होती है। अब आपको जैसे जैसे इंटरेक्शन होती जाती है, समय बढ़ता जाता है, आप में अनुभव बढ़ते जाते हैं। इसलिए इसका नाम है अनुभवजन्य बुद्धि, कि आप में अनुभव बढ़ते जाते हैं और उस अनुभव के आधार पर आप कोई नया सोचते हैं। क्रिएटिव थिंकिंग का मतलब क्या है? क्रिएटिव इंटेलिजेंस का मतलब एकाएक कोई ट्यूबलाइट नहीं जल गई, नहीं, आपका धीरे एक अनुभव जुड़ा, दूसरा जुड़ा, तीसरा जुड़ा, ऐसे ऐसे एक्सपीरियंस जुड़ते गए और जुड़ने के बाद आपने एक नई तरकीब या नई कोई युक्ति या नया कोई आइडिया आपने सोच लिया। आप इसको इस तरह से समझ लें कि आप जब पजल देखा है, पजल आपने, पजल बच्चे शुरुआत में क्या होता है, थोड़ा टाइम लगता है पजल को सॉल्व करने के लिए। एक बार अनुभव हुआ, दो बार उस पजल को सॉल्व किया, तीन बार पजल को सॉल्व किया, चार बार पजल को सॉल्व किया, और अब बाद में क्या होता है ना, उसी पजल को सॉल्व करने के कम से कम दस तरीके आपको आते हैं, because of experiential intelligence. अब आपको समझ में आ रहा होगा, अनुभव, आपको एक्सपीरियंस जिस तरह से हो रहे हैं। अब लाइफ में आपके साथ बहुत सारी घटनाएं होती है और उस घटनाओं के साथ साथ अनुभव आपके पास आते जाते हैं। उस अनुभव के द्वारा अब कोई नई तरकीब या नया कोई आइडिया जन्म लेता है, उसे कहते हैं क्रिएटिव इंटेलिजेंस या एक्सपीरियंशियल इंटेलिजेंस। तीसरा आता है कंपोनेंशियल इंटेलिजेंस, इसको आप एनालिटिकल इंटेलिजेंस भी कह सकते हैं। अब यहां पर एनालिटिकल इंटेलिजेंस नाम से पता लग रहा होगा क्या है, सब लॉजिक की बात आ रही है, सब एनालिसिस की बात आ रही है, सब रीजनिंग की बात आ रही है। अगर आपने बुद्धि की ट्रेडिशनल डेफिनेशन सुनी हो, ट्रेडिशनल डेफिनेशन मतलब कि जो क्लास में ज्यादा अच्छा पढ़ता है वो इंटेलिजेंट है, जो नंबर अच्छे लाता है वो इंटेलिजेंट है, जो कहीं ना कहीं लॉजिक अच्छी लगा पाता है वो इंटेलिजेंट है, जिसकी रीजनिंग बहुत अच्छी है वो इंटेलिजेंट है। तो यहां पर क्या है, एनालिटिकल।
यहां पर बिल्कुल वही डेफिनेशन आप अप्लाई कर दिए कि वो क्षमता जब आप तर्क कर सकें, वो क्षमता जब आप प्रमाण दे सकें, वो क्षमता जब आप कहीं ना कहीं लॉजिकल थिंकिंग से आप समस्या का समाधान कर सकें, उसे कहते हैं एनालिटिकल इंटेलिजेंस। अब यहां पर आप कहेंगे कि साहब एनालिटिकल इंटेलिजेंस तो समझ में आ रही है, कंपोनेंशियल इंटेलिजेंस क्या है? देखिए यहां पर कंपोनेंशियल बना है कंपोनेंट से, तत्व से, घटक से, इसको कहते हैं घटकीय बुद्धि। यहां पर यह है कि कोई प्रॉब्लम आई और आपने उसको छोटे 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 कंपोनेंट में डिवाइड किया और कंपोनेंट में डिवाइड करने के बाद आपने हर कंपोनेंट को अच्छी तरह से समझा, हर कंपोनेंट को अच्छी तरीके से सुलझाया और पूरी की पूरी प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया। आपने क्या किया, हर कदम पर आप चले, हर कदम को आपने सुलझाया और सुलझाने के बाद आपने किसी भी एक प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया। इसे कहते हैं एनालिटिकल इंटेलिजेंस या कंपोनेंशियल इंटेलिजेंस। तो तीन इंटेलिजेंस की बात हुई जो स्टर्नबर्ग ने दी थी, कॉन्टेक्चुअल इंटेलिजेंस, संदर्भात्मक बुद्धि या प्रैक्टिकल बुद्धि, दूसरा एक्सपीरियंशियल इंटेलिजेंस, अनुभवजन्य बुद्धि या क्रिएटिव इंटेलिजेंस, कंपोनेंशियल इंटेलिजेंस आप जिसको घटकीय बुद्धि भी कह सकते हैं या एनालिटिकल इंटेलिजेंस भी कह सकते हैं। मुझे लगता है कि आपको ये टॉपिक ठीक से समझ में आ गया होगा। बहुत ही आसान टॉपिक है, आप आराम से इसको समझकर, इसको सुनकर अपने जो एग्जाम में आने वाले क्वेश्चन है वो सॉल्व कर सकते हैं। तो thank you, thank you very much.